तो हेलो दोस्तों, नमस्कार, और आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। आज का जो हमारा लेक्चर है, ये आज लेक्चर रहेगा calendar chapter पर। कैलेंडर, जिस कैलेंडर की सहायता से हम किसी भी महीने का दिन या तारीख को पता कर। कैलेंडर जो एक ऐसा चैप्टर है जिसकी सहायता से आप किसी आगे आने वाले महीने या साल के किसी भी डेट के दिन को निकाल सकते हैं, या फिर पीछे जो समय बीत चुका है उस समय में किस डेट को कौन सा दिन था, ये दिन अभी आप पता कर सकते हैं। जैसे अगर आपसे पूछा जाए कि 15 अगस्त 1947 को कौन सा दिन था जिस दिन हमारा देश आज़ाद हुआ, तो आप नहीं बता पाएंगे। अगर आपसे पूछा जाए 26 जनवरी 1950 को कौन सा दिन था जिस दिन हमारे देश का संविधान लागू हुआ, तो भी आप नहीं बता पाएंगे। तो इस प्रकार सवालों को अगर बनाना है, इस प्रकार के सवाल अगर आपसे नहीं बन पा रहे हैं, तो आप इस वीडियो में ज़रूर बने रहें। और आज हम लोग ये बेहतरीन चैप्टर लेके आए हैं, तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिना देर किए आज का चैप्टर। और हम लोग का चैप्टर का जो नाम रहेगा वो रहेगा calendar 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 calendar. Calendar chapter इसलिए भी ज़रूरी हो जाता है कि अगर किसी भी कंपटीशन एग्जाम का अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हैं तो उस इस चैप्टर का एक अलग ही महत्व है उस लेवल पे। तो calendar chapter पढ़ने से पहले आपको कुछ बेसिक जानकारी आपको अगर हम बताएं तो आपको बता दें कि जैसे जैसे जब इस यहाँ पे जब पृथ्वी पे कैलेंडर जब बनाया जाने लगा तो ऐसे मान के हम लोग चलते हैं कि जो एक तारीख था पहले महीने का, जो पहला सन था, उस दिन को ऐसे मान के लिया जाता है कि उस दिन जो था वो सोमवार था। ये मान के बनाया जाता है। हम लोग इस इसी मान इसी को मान के हम लोग कैलेंडर बनाते हैं। तो कैलेंडर जो हम लोग पढ़ते हैं, जैसे अभी हम लोगों का डेट है छब्बीस तारीख आठवां महीना 2024, ये आपको पता है। इसका मतलब जब कैलेंडर बना होगा तो उस समय 2024 नहीं होगा, उस समय तो वो एक से स्टार्ट होगा ना, एक फिर दो फिर तीन फिर पचास फिर सौ फिर एक हज़ार आया होगा, फिर दो हज़ार आया होगा, तब आया है 2024। तो ये मान के चला जाता है कि जब कैलेंडर बना था तो उस समय एक तारीख पहले महीने और पहले साल के दिन क्या था, सोमवार था। ये था एक छोटा सा बेसिक जानकारी। अब कैलेंडर की अगर बात करें तो कैलेंडर में हम लोग देखते हैं कि 12 महीने होते हैं, यानी वो जो कैलेंडर हम लोग को दिखता है वो पूरे एक साल का कैलेंडर आता है हमारे घर पे। यानी इससे हम ये पता कर सकते हैं कि एक वर्ष में या एक साल में जो महीना होता है वो होता है 12 महीना। एक साल में जो महीना होता है वो होता है 12 महीना। उसी प्रकार से हर महीने में कम से कम चार, हाँ चार सप्ताह, कम से कम क्या चार सप्ताह होता है एक महीने में। अगर आपसे पूछा जाए तो एक महीना में जो सप्ताहों की संख्या होती है वो होता है चार सप्ताह। जिसको ये सब पता है तो आप वीडियो को आगे कर सकते हैं, क्योंकि हम लोग को वीडियो बनाने का मकसद बेसिक से लेके और स्टैंडर्ड तक लेके जाना होता है, इसलिए ये सब बताना जरूरी है। एक महीना में जो है वो चार सप्ताह होता है। और बात करें तो हमारा एक साल में जो होता है, एक साल या एक वर्ष का है, तो ये तीन सौ पैंसठ दिन का होता है या फिर तीन सौ छाछठ दिन का होता है। इसी प्रकार से एक वर्ष में तीन सौ पैंसठ दिन हो, हो गए। इस प्रकार से सौ वर्ष जो होता है, सौ वर्ष को हम लोग कहते हैं एक शताब्दी। सौ वर्ष को जो है वो हम लोग एक शताब्दी कहते हैं। जैसे अगर कहा जाए कि बीसवीं शताब्दी, तो बीसवीं शताब्दी अभी चल रही है, इक्कीसवीं शताब्दी, सॉरी बीसवीं शताब्दी, ये इक्कीसवीं शताब्दी चल रही है, यानी 2024 चल रहा है। जब ये 2024 के बाद 25 26 करते हुए निन्यानवे तक जाएगा, दो हज़ार निन्यानवे तक, दो हज़ार निन्यानवे के बाद क्या हो जाएगा, इक्कीस सौ हो जाएगा, यानी सौ वर्ष कंप्लीट हो जाएगा। और जब सौ वर्ष कंप्लीट हो जाएगा तो इक्कीस, इक्कीसवीं शताब्दी कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद बाईसवीं शताब्दी, ठीक है। तो अभी जो हम लोग का चल रहा है 2024, ये कौन सी शताब्दी है, इक्कीसवीं शताब्दी है। और इस एक शताब्दी में देखिए कितने वर्ष होते हैं, सौ वर्ष होते हैं। तो ये था आपको छोटा सा जानकारी। अगर हम वर्ष की बात करें, इसको आप नोट कर सकते हैं, इसके बाद हम मिटाते हैं। इसके बाद आते हैं वर्ष की जानकारी। वर्ष मतलब साल। एक साल की बात करें तो अभी हमने पढ़ा कि एक साल में तीन सौ पैंसठ दिन भी होता है और तीन सौ छाछठ दिन भी होता है एक साल में। तो इसका मतलब जो होता है, वर्ष को यहाँ पे दो भागों में बांट दिया जा रहा है। कौन से वर्ष में तीन सौ पैंसठ, कौन से वर्ष में तीन सौ छाछठ, ये भी तो पता होना चाहिए, है ना। तो वर्ष को यहाँ पे हम दो भाग में बांटते हैं। पहला भाग होता है हम लोगों का सामान्य वर्ष। सामान्य वर्ष पहला जो भाग होता है वो होता है सामान्य वर्ष, और जो दूसरा भाग होता है वो होता है लीप वर्ष, जिसको लीप ईयर कहते हैं, ठीक है। इसको सामान्य वर्ष कहते हैं, सिंपल ईयर होता है, इसको बोलते हैं बगल वाले को लीप ईयर। तो देखिए अब जो सामान्य वर्ष होता है इसमें होता है तीन सौ छियासठ दिन, सॉरी तीन सौ पैंसठ दिन। सामान्य वर्ष जो होता है हम लोगों का ये होता है टोटल तीन सौ पैंसठ दिन। और जो लीप वर्ष होता है इसमें एक दिन एक्स्ट्रा हो जाता है। ये एक्स्ट्रा एक दिन कहाँ से आया? तो आप लोग हमेशा देखिएगा कैलेंडर में जो फरवरी महीने जो होते हैं वो फरवरी महीना होता है अट्ठाईस दिन का, यानी फरवरी महीना जो होता है वो होता है अट्ठाईस दिन का। कितने दिन का? अट्ठाईस दिन का। लेकिन वही अगर लीप ईयर वाला साल हो तो उस कैलेंडर में फरवरी महीना जो होगा वो बन जाएगा उनतीस दिन का।
अब कैसे पता करें कि कौन सा लीप ईयर है, कौन सा सामान्य ईयर है? तो आप देखिए जो भी साल चल रहा है, जैसे अभी ये चल रहा है 2024, तो 2024 जो साल चल रहा है उसमें 4 से भाग लगाइए। अगर वो 4 से पूरा पूरा कट गया, जैसे 4 से भाग लगाइएगा 4 पच्चे बीस और ये 4 छक चौबीस, पूरा पूरा कट जाएगा। इसका मतलब ये है लीप वर्ष। और लीप वर्ष में हमेशा एक दिन एक्स्ट्रा होता है, यानी जो फरवरी महीना होता है वो 28 दिन ना होके 29 दिन हो जाता है। तो अभी इसका मतलब ये होगा जो 2024 चल रहा है, जो 4 से हम भाग लगाएं, 4 से कट गया, इसका मतलब 2024 में टोटल फरवरी महीने में 29 दिन होंगे। तो एक दिन यहाँ पे बढ़ जाने के कारण ये बन जाता है 366 दिन, और ये होता है हमारा सामान्य वर्ष में 365 दिन। तो सामान्य वर्ष लीप वर्ष ठीक है, समझ में आ गया। इसको अर्धवर्ष भी कहा जाता है, कहीं कहीं किताबों में अर्धवर्ष भी लिखा रहता है, तो इसको आप अर्धवर्ष भी बोल सकते हो। अर्धवर्ष का मतलब आधा वर्ष नहीं, अर्धवर्ष का मतलब लीप ईयर, ठीक है। तो लीप ईयर हमारा होता है 366 दिन का और ये होता है 365 दिन का। अब हमको ये भी पता है, इसको मिटा देते हैं, आप लिखना चाहें तो लिख सकते हैं इसको, ठीक है। अब देखो, अब इसको अगर हम ये चीज़ देखें कि भाई जो महीने होते हैं साल में वो 12 महीने के होते हैं, और उस महीने में भी कोई कोई दिन 30 और कोई कोई दिन 31 दिन का होता है। साइड में इधर आप स्टिकर देख सकते हैं और यहाँ पे ये लिस्ट महीने का लिस्ट है, और जो जो महीने 30 या 31 दिन के हैं साइड में सब लिखा हुआ है। और जिस महीने में ऑड दिन, ऑड, ऑड डेज, विषम दिन जो होता है, वो आपको बताए थे कि अगर जो महीना 31 दिन का है उसमें 7 से जब भाग कीजिएगा तो 7 चौका अट्ठाईस, 28 हटाओगे तो 3 दिन एक्स्ट्रा आएगा, और यही 3 दिन जो होगा इसी को हम लोग कहते हैं विषम दिन, क्योंकि विषम दिन का बहुत ही ज़रूरत है। आगे आप इस लेक्चर में देखिएगा, आपको समझ में आएगा विषम दिन क्या है और यूज कैसे हो रहा है, ठीक है। तो 31 ऐसे ऐसे जो महीना 30 दिन का है, 7 से भाग लगाए, 7 चौका अट्ठाईस, 28 हटा दिए, 2 दिन इसमें एक्स्ट्रा आ गया, तो विषम दिन है। किस महीने में कितना दिन है वो सब लिखा हुआ है। हाँ, आपको रटना नहीं है, ये नहीं रटना है कि भाई यहाँ पे ये बहुत सारे टीचर बताते हैं कि ये ऊपर उठा हुआ है तो 31, नीचे धंसा है तो 30, नहीं, आपको याद रखना है कि अप्रैल, जून, सितंबर, नवंबर 30, और फरवरी तो सबको पता है 28 29 और बाकी सब 31, ऐसे याद करना है, ठीक है। अप्रैल, जून, सितंबर, नवंबर 30, फरवरी को छोड़ दो, बाकी सब 31। फरवरी 28 या 29 दिन का होता है, ठीक है, वो डिपेंड करता है लीप और सामान्य ईयर पर। चलो पे आते हैं, आगे चलते चलते हम लोग बहुत ही बेहतरीन सवाल करेंगे, इसलिए थोड़ा सा धैर्य रखिए, पेशेंस रखिए। आगे देखिए, अभी छोटे छोटे हम सवाल करेंगे, पहले महीने को लेके चलते हैं, अगले महीने से उसके अगले महीने का दिन कैसे निकाले जाए, उसके बाद साल का, उसके बाद किसी भी दिन का हम डेट निकालना सिखाएंगे। चलो, अगर हम ये मान के चलें कि 28 दिन, सॉरी 28 अगस्त, यानी 28 अगस्त का मतलब 28/8/2024 को आज हमारा कौन सा दिन है, आज दिन है मान के चलो सोमवार। चलो आज हमारा दिन है सोमवार, ध्यान से समझिए कौन सा दिन है आज, सोमवार। तो अगर हम पूछे कि 21 अगस्त को कौन सा दिन था, आगे नहीं थोड़ा सा पीछे चल रहे हैं हम लोग, हम पूछे कि 21 अगस्त को कौन सा दिन था, तो आप सोचो 28 और 21 के बीच में कितने दिन का अंतराल है, 7 दिन का। कितने दिन का, 7 दिन। तो जब भी 7-7 दिन का गैप मिले ना, तो जो दिन इस दिन इस तारीख को जो दिन था उतना ही दिन हो जाएगा 21 को। आ रहा समझ में? क्योंकि 28 में से 21 घटाएंगे 7, और सप्ताह का जब 7-7 दिन अंतराल आने लगे तो जो पहला डेट को जो दिन था वही दिन बन जाएगा, यानी 21 तारीख को भी हमारा क्या होगा, सोमवार ही होगा। आ रहा समझ में? नहीं आ रहा है, थोड़ा ध्यान से समझो। एक और सवाल करते हैं, महीने का समझा रहे हैं, बेसिक से समझा रहे हैं, जिसको ये सब पता है वीडियो को आगे बढ़ा के अगला सवाल देख सकते हैं। जैसे देखो, अगर हम आपसे पूछें कि एक तारीख पहला महीना 2024, यानी 24 इसी साल जनवरी महीने में एक तारीख को हम मान के चलते हैं कि बुधवार था। अब हमको पता नहीं है कौन सा दिन था, अभी वो निकालना नहीं बता रहा, मान के चलते हैं कि अगर एक तारीख जनवरी महीने में 2024 को बुधवार था, तो हम कहें कि 8 तारीख को बताओ कितने का गैप आ रहा है, 7 दिन का, यानी 8 तारीख को कौन सा दिन होगा भाई, बुधवार भी होगा। 7-7 दिन का गैप आए, हम बोल रहे हैं 7-7 दिन का गैप आए, तो स्टार्टिंग में जो दिन होगा वही दिन 8 को होगा। 8 7 कर दो 15, 15 को भी क्या होगा, बुधवार होगा। 15 7 कर दो 22, 22 को भी क्या होगा, बुधवार होगा। 22 7 कर दो 29, 29 को भी क्या होगा, बुधवार होगा। क्लियर है यहाँ तक? यहाँ तक क्लियर है? बेसिक से चले चल रहे हैं। चलो, तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर 7-7 दिन का गैप मिले तो हम आराम से पता कर सकते हैं कि उस दिन कौन सा दिन होगा। बारी जो उस दिन था 7 दिन के बाद वही दिन होगा, फिर 7 दिन के बाद वही दिन होगा। वैसे ही पीछे जाना है तो 7-7 दिन माइनस करके पीछे चले जाओ, ठीक है ना। चलो, अगर अब थोड़ा सा एक सवाल और बताओ, तुम अब बताओ, कमेंट करो, कमेंट बॉक्स में बताना कि अगर मान के चलो कि इस साल अगर 15 अगस्त हम लोग मनाए हैं, 2024 में 15 अगस्त मनाए हैं, मान लो अगर गुरुवार को, कौन सा दिन? गुरुवार, समझ रहे हो ना, गुरुवार। तो हम कहें कि 22 तारीख को क्या था, तुम देखोगे 15 7 22 हो रहा है, तो इसका मतलब 22 तारीख को भी क्या होगा भाई, गुरुवार होगा। फिर 22 7 29 जोड़ दो, 7 दिन, 29 को भी क्या होगा, गुरुवार होगा। क्लियर है ये? यानी सात सात दिन का गैप आ रहा है तो इसका मतलब उस दिन भी गुरुवार होगा। अगर अब समझो आज कौन सा दिन है, 24, कौन सा दिन है, सोमवार, सॉरी 24 नहीं 26, 26 को है सोमवार, तो 26 में से 7 घटा दो 19, यानी 19 तारीख को भी कौन सा दिन होगा बाबू, सोमवार होगा। इसी महीने में पीछे जा रहे हैं, पीछे भी वही प्रोसेस होगा। 19 से करोगे 7 घटा दोगे तो 19 आएगा, 26 में से 7 दिन का ही तो गैप है, 7 दिन का जब भी गैप आए दिन सेम रहता है। 19 में से फिर 7 घटा दो क्या हो जाएगा, 12 हो जाएगा, तो 12 का दिन भी भाई क्या था, सोमवार था। क्लियर है? आगे जाओ तब पीछे जाओ तब सात सात दिन का अगर गैप है तो वो दिन सेम रहता है। अब समझो अगर 7 दिन का गैप ना दे, आप कहोगे सर ये तो आसान वाला था, ये तो हम लोग को भी पता है, 7 दिन का गैप ना दे, अगर ये काम कर दे, क्या कहे कि 15/8/2024 को अगर कौन सा दिन है तो गुरुवार है, अगर गुरुवार है जिसको हम लोग बृहस्पतिवार भी कहते हैं, तो अब अगले महीने में दे दे कि 15 तारीख नौवा महीना यानी सितंबर में 2024 में कौन सा दिन होगा, तो अब तुम पड़ जाओगे कंफ्यूजन में, कहोगे ये क्या सवाल हुआ सर, ये तो कंफ्यूजन में डाल दिए आप। अब तुम सोचोगे सर डेट सेम है तो उस दिन भी गुरुवार होगा, नहीं नहीं ऐसा नहीं होगा, इसको निकालना पड़ेगा, थोड़ा सा ध्यान दो कैसे निकलेगा। अब मान के चलो, क्या मान ले हम कि ये हमारा हो गया 15 तारीख आठवां महीना में। अब बताओ आठवें महीना कितने दिन का होता है, यानी अगस्त कितने दिन का होता है। आप देखो इधर अगस्त कितने दिन का है, 31 दिन का। आपको याद करना पड़ेगा, हमको तो पता है, हमको याद है अगस्त महीना 31 दिन का होता है। 15 दिन तो बीत गया इस महीने में, आगे जा रहे हैं हम, अगस्त से किस में जा रहे हैं, सितंबर में। तो 15 दिन बीतने के बाद आगे जाओ और कितना दिन बाकी है इस महीने में, 16 दिन। 31 दिन होता है ना, 31 में से 15 दिन बीत गया, घटा दोगे तो कितना दिन बचा, 16 दिन बचा। ध्यान से समझना, 16 दिन बचा। अब क्या करना है आगे, अब कह रहा है कि ये 15 सितंबर, पंद्रह सितंबर, यानी सोलह दिन तो बच गया हमारा इस अगस्त वाले महीने में, और पंद्रह दिन इसमें आ गया। दोनों को जोड़ देंगे तो जोड़ने के बाद आएगा इकतीस दिन। कितना दिन आएगा? इकतीस दिन। सात से भाग लगाएंगे, सात चौका अट्ठाईस, चार बार में कटेगा तो कट रहा है कितना बार में वो नहीं लिखना है, शेष लिखना है। शेष कितना दिन आएगा? तीन। ध्यान से समझो, तीन दिन आया रिमाइंडर। सात से जब हम भाग दिए तो सात चौका अट्ठाईस, अट्ठाईस दिन तो खत्म हो गया इसमें, क्योंकि भाई सात सात दिन के अंतराल पे हमको पता है, सात सात दिन के अंतराल पर गुरुवार ही आएगा, गुरुवार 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 गुरुवार, अट्ठाईस दिन गुरु, अट्ठाईस दिन तक गुरुवार रहेगा। अट्ठाईस नहीं, चूंकि इकतीस दिन हो रहा है, पंद्रह से पंद्रह सितंबर तक, सात से भाग दिए कटा चार बार में, शेष आया तीन, यानी तीन दिन इसमें एक्स्ट्रा है। क्या है? एक्स्ट्रा। तो गुरुवार में तीन दिन जोड़ दो, शुक्रवार, शनिवार, रविवार, यानी इस दिन कौन सा दिन पड़ेगा? रविवार। बोलो आया समझ में? आया समझ में? इसको नोट कर लो। तो चलो अब इसको हम मिटाते हैं। तो महीने वाला सवाल आपको, हमको विश्वास है कि आप समझ गए होंगे, नहीं समझे होंगे तो एक सवाल दे रहे हैं, आप पहले ट्राई कीजिए और तब उसके बाद हम बताएंगे, तो ध्यान से समझिएगा। मान के चलते हैं कि आपका जो दोस्त है उसके, उसके दोस्त का जो जन्मदिन है वो मना रहा है 18 मई को। कौन से दिन को? 18 मई को। इसी साल मान लो 18 मई 2024 को। और उस दिन कौन सा दिन है? तो उस दिन है रविवार। कुछ भी ले सकते हो अपने मन से, इस पे चार पांच सवाल घर पे बैठ के करो। जन्मदिन मना रहा है 18 मई, और उसके जन्मदिन के, ठीक है ना, कुछ दिन बाद अगले महीने में, मई के बाद आता है जून, तो जून महीने में 21 तारीख को कौन सा दिन पड़ेगा ये बताना है। पहले बनाओ, वीडियो को रोक के बनाओ। चलो बना लिए हो तो देखो, आप समझो यहाँ पे ये है 18 मई और ये 21 जून। ध्यान से समझना है, 18 मई में 18 दिन तो बीत गया, पीछे तो छोड़ दो। अब आगे जो है, अब चूंकि मई जो है वो 31 दिन का होता है, हम अभी बोले कि आपको याद करना पड़ेगा, 31 दिन होता है मई, तो 31 में से 18 घटा देंगे यानी 13 दिन तो अभी बचा हुआ है।
मई महीने में, तो तेरह दिन ये, और जून में कितना दिन है, इक्कीस दिन। इन दोनों को जोड़ लो, तो जोड़ोगे तो तीन एक आएगा चार और दो एक तीन। यानी सबसे पहला काम ध्यान समझो, महीने में जितना दिन बचा उसको लिखना है, और अगले महीने में जिस तारीख को निकालना है उस तारीख को लिखना है, इक्कीस तारीख। दोनों को जोड़ दिए तीन एक चार, दो एक तीन, और इसको लिखने के बाद सात से भाग दो, सात से भाग दो, सात चौका अट्ठाईस, अट्ठाईस बार में चार बार में कटेगा, लेकिन शेष कितना आएगा, छः। कितना बार में कट रहा है वो नहीं लिखना है, शेष जो आ रहा है उसको लिखना है। तो सात चौका अट्ठाईस, चार बार में कट गया। अरे सात से जब भाग लगाओगे यहाँ पे, तो यहाँ पे चौंतीस, सात चौका अट्ठाईस, चौदह में से आठ गया छः, ये कट गया, छः शेष आया। यहाँ पे शेष वाले को लिखना है छः दिन एक्स्ट्रा आ रहा है ना, यानी रविवार में छः दिन जोड़ दो, सोमवार, मंगलवार, बुधवार, गुरुवार, शुक्रवार, शनिवार, यानी कौन सा दिन होगा भाई, तो शनिवार होगा। अगर यही पैंतीस दिन होता, चौंतीस के जगह आ जाता पैंतीस दिन, सात से क्या पूरा पूरा कट जाता, तो जब पूरा पूरा कट जाए, हम बोले कि सात सात दिन का गैप हो जाए, इसका मतलब पूरा पूरा कट जाएगा, तो रविवार का रविवार हो जाता। आ रहा समझ में? यानी ये चौंतीस का जगह हो जाए पैंतीस, तो सात से सात पच पैंतीस, रिमाइंडर जीरो, तो रिमाइंडर जीरो का मतलब जो दिन था वही दिन हमारा आंसर। क्लियर है यहाँ तक? धीरे धीरे क्लियर करते चलिए, क्योंकि आगे हम और भी टॉप लेवल का सवाल बनवाने वाले हैं। चलो ये खत्म करो, अब महीने का हो गया, अब आते हैं साल पे, वर्ष पे। वर्ष का गैप करते तब कैसे निकालेंगे, अब ये ध्यान दो बाबू, ध्यान दो यहाँ पे, क्या ध्यान दे बाबू, एक्स्ट्रा दिन। अब देखो एक्स्ट्रा दिन आपको याद करना पड़ेगा। क्यों याद करना पड़ेगा, एक और सवाल समझो। अगर इस महीने का अगस्त महीने में एक तारीख को सोमवार है, सोमवार है, तो अगस्त के बाद सितंबर, तो सितंबर में सोमवार को कौन सा दिन पड़ेगा, कौन सा दिन पड़ेगा सितंबर में? तो तुम क्या करोगे, तुम करोगे सर ये तो डेटवा तो सेम ही दिख रहा है, अगस्त महीना इकतीस दिन का होता है, तो इकतीस दिन में से एक घटाओगे, इस महीने में तीस दिन बच गया, और यहाँ पे एक दिन है तो तीस है एक, इकतीस दिन हुआ। इकतीस में सात से भाग लगाओगे, सात चौका अट्ठाईस, शेष आएगा तीन, तो सोमवार में तीन जोड़ोगे, मंगलवार, बुधवार, गुरुवार, आंसर क्या आएगा हमारा, गुरुवार। इतना मेहनत करना पड़ रहा है। लेकिन अगर हम विषम कोड याद कर लें, समझो अभी यहाँ पे विषम दिनों की संख्या याद कर लें, तब क्या होगा, तब ये सवाल एकदम आसान हो जाएगा। कैसे आसान होगा अभी समझाते हैं। देखो विषम कोड याद कर लें, मतलब विषम कोड क्या होता है सर? तो विषम कोड होता है एक्स्ट्रा दिन, किस महीने में एक्स्ट्रा दिन क्या हो रहा है। जैसे अगर कोई महीना 28 दिन का है और 7 से जब भाग लगाओगे तो 7 चौका अट्ठाईस, रिमाइंडर क्या आएगा भाई? तो 0। तो इस महीने में तो एक्स्ट्रा दिन है ही नहीं। अगर फरवरी महीना में कोई दिन 1 तारीख को सोमवार है तो फरवरी के बाद मार्च में भी 1 तारीख को सोमवार ही होगा। क्या होगा? सोमवार, क्योंकि रिमाइंडर कुछ है ही नहीं, रिमाइंडर 0। तो 1 तारीख को फरवरी में अगर सोमवार तो मार्च में भी सोमवार। एक्स्ट्रा दिन आपको बताता है कि अगर 1 तारीख को किसी तारीख को कितना कौन सा दिन है तो उस दिन से कितना दिन आगे जाना है, ये एक्स्ट्रा दिन बताता है। जैसे एक्स्ट्रा यहाँ पे आया ना, 3 दिन एक्स्ट्रा आया तो 3 दिन हम आगे बढ़े, सोमवार से मंगलवार, बुधवार, गुरुवार यहाँ पे आया। तो एक्स्ट्रा दिन देखो, जनवरी महीना में 31 दिन का होता है, इसमें 7 से भाग लगाओगे 7 चौका अट्ठाईस, कौ एक्स्ट्रा बचेगा 3 को, यानी जो जो महीना 31 दिन का है उसमें एक्स्ट्रा दिन होगा 3, और दो, जो महीना 30 दिन का है उसमें एक्स्ट्रा दिन होगा 2, क्योंकि 30 में 7 से भाग लगाओगे तो 2। इसमें जब भाग लगाओगे तो अगर वो leap year नहीं है, सामान्य वर्ष है, तो एक्स्ट्रा दिन 0, आ लीप वर्ष है तो 7 चौका अट्ठाईस, एगो ये 29 दिन का होता है तो एक दिन अधिक हो जाएगा, एक दिन। इस ये 31 दिन का है तो इसमें 3, ये 30 दिन का है तो 2, 3 2 3 2 3 2 3। क्लियर यहाँ तक? यानी जो महीना 30 दिन का है एक्स्ट्रा दिन 2 गो है, क्योंकि 7 से जब 30 में भाग लगाएंगे 7 चौका अट्ठाईस घटेगा 2, 2 गो एक्स्ट्रा दिन आया तो 2 लिख दिए। एक्स्ट्रा दिन से देखो क्या फायदा है, देखो समझाते हैं। हम लोग क्या किए हैं भाई, हम लोग क्या किए हैं, हम लोग किए हैं कि घटा के यहाँ पे निकाले हैं। इतना करने की जरूरत नहीं है। आप तुरंत देखो अगस्त महीना है, अगस्त महीने में एक्स्ट्रा दिन 3, अगस्त महीने में देख लो, अगस्त यहाँ पे है तो अगस्त महीने में एक्स्ट्रा दिन 3, तो सोमवार से 3 दिन बढ़ाओ, मंगलवार, बुधवार, गुरुवार, यानी 1 तारीख को सितंबर में गुरुवार पड़ेगा। ये है एक्स्ट्रा दिन का फायदा। क्या मतलब हुआ, मान के चलो कि एक जनवरी को, 1 जनवरी को अगर गुरुवार है, 1 जनवरी को अगर गुरुवार है तो हम पूछें कि 1 फरवरी को क्या होगा, 1 फरवरी को, तो आप लोगों को क्या करना है, जनवरी महीना यहाँ पे देखिए एक्स्ट्रा दिन 3, 3 दिन बढ़ाइए, गुरु के बाद शुक्रवार, शनिवार, रविवार, यानी यहाँ पे हो जाएगा हमारा रविवार। तो एक्स्ट्रा दिन को भी नोट कीजिए।
चलिए नोट कर लिए होंगे तो इसको हम मिटाते हैं, ये वैसे ही रहेगा क्योंकि इसी से आपको बताएंगे हम कि कैसे सवाल बन रहा है। तो महीने वाला तो हमारे ख्याल से आपका कंप्लीट हो गया। महीने वाला आप किसी चैप्टर को निकाल लीजिए, कोई बुक है कैलेंडर का, या नोट्स अगर आपको चाहिए ना, हाँ कैलेंडर का अगर नोट्स चाहिए तो आपको यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में हम लिंक डाल दें इसी वीडियो के, तो उस ग्रुप से आप ज्वाइन कर लीजिए। व्हाट्सअप ग्रुप है हमारा, वहाँ पे ज्वाइन कर लीजिए। ग्रुप का नाम होगा Physics By Prince sir, और वहीं पे आपको पीडीएफ मिल जाएगा। ठीक है, चलो समझो। अब आते हैं साल वाला। समझो साल में यही यूज करेंगे हम लोग, और डे का यूज करेंगे। इकतीस तीस उतना कौन लिखेगा भाई, तीस जोड़ने में दिक्कत होगा, एग्जाम में उतना समय कहाँ मिलता है। साल वाला आते हैं अट्ठाईस अगस्त, अट्ठाईस अगस्त 2024 को कौन सा दिन है? सोमवार मान के चलो, कौन सा दिन है? सोमवार। तो अगले महीने, अगले साल डायरेक्ट 28 अगस्त 2025 को कौन सा दिन होगा? अब बताओ 2024 में कितना एक्स्ट्रा दिन, समझो वहाँ पे शायद नहीं बताए थे। लीप ईयर जो होता है वो होता है तीन सौ छाछठ दिन का, एक दिन एक्स्ट्रा। सामान्य ईयर जो होता है तीन सौ पैंसठ दिन का। इसमें सात से भाग लगाओगे तो सात पच्चे पैंतीस और एक सात दूना चौदह, एक दिन एक्स्ट्रा होगा। और इसमें अगर भाग लगाओगे तो सात पच्चे पैंतीस, सात दूना दो दिन एक्स्ट्रा होगा। समझ रहे हो? इसमें कितना दिन होगा एक्स्ट्रा? एक दिन। अगर कोई लीप ईयर नहीं है, सामान्य वर्ष है तो एक दिन एक्स्ट्रा, लीप ईयर पे दो दिन एक्स्ट्रा। तो अब देखो हम किससे किस में जा रहे हैं, 2024 से 2025 में जा रहे हैं। तो पहले वाला देखना है, लीप 2024 को देखना है। 2024 लीप ईयर है तो लीप ईयर है तो एक्स्ट्रा कितना दिन होगा? दो दिन। अगर डेट सेम है तभी ये कंसेप्ट यूज करना है। 28 से 28 में आ रहे हैं, ईयर एक साल का गैप है, तो 2024 लीप ईयर है, दो दिन एक्स्ट्रा होगा, तो सोमवार में दो दिन बढ़ा दीजिए, मंगलवार बुधवार, यानी ये हो जाएगा बुधवार। समझ में आ रहा है एकदम? यानी 28 अगस्त सेम डेट को, सेम डेट को कहीं लिख लो, सामान्य वर्ष में एक्स्ट्रा दिन जो होता है वो होता है एक दिन, और लीप वर्ष में जो एक्स्ट्रा दिन होता है वो होता है दो दिन। पीडीएफ में आपको पीडीएफ दे देंगे हम कैलेंडर का, उसमें बहुत सारा क्वेश्चन होगा, वहां से आप रिवीजन कर लीजिएगा। ठीक, चलो देखते हैं। तो सेम दिन होगा तो यहाँ पे ये हम कर लेंगे। सेम इसी प्रकार से अगर मान लो एक जनवरी 2001 को मंगलवार है, तो एक जनवरी ही 2002 को कौन सा दिन होगा? देख रहे हैं सेम डेट है, साल एक का साल का गैप है, एक हज़ार दो हज़ार एक से दो हज़ार दो में आ रहे हैं। अब इसको चेक करेंगे, बताओ 2001 लीप ईयर है क्या? लीप ईयर नहीं है। चार से भाग दोगे तो चार से कटेगा, ये नहीं कटेगा, एक शेष आएगा। यानी जब लीप ईयर नहीं है तो सामान्य वर्ष है, तो सामान्य वर्ष में एक दिन एक्स्ट्रा, तो मंगलवार में एक दिन जोड़ देंगे तो ये हो जाएगा हमारा बुधवार। ठीक है, इसको नोट करो पहले। चलो तो ये हमारा हो गया, अगर सेम सेम डेट हो तब। अब डेट को उल्टा पुल्टा कर दे भाई, समझो अब डेटे को घुमा दे, क्या करें। अब क्या कह रहा है, अब कह रहा है कि 26 अगस्त 2008 को, सॉरी 26 अगस्त 2024 को, 2008 नहीं 2024 को अगर दिन है सोमवार। अब क्या कर रहा है देखिए ध्यान से, तब क्या करें, 26 अगस्त 2024 को सोमवार, हम हर एक क्वेश्चन के लिए आपको बता रहे हैं कंसेप्ट, क्वेश्चन नहीं बनवा रहे हैं क्योंकि उतना टाइम नहीं है, वीडियो लंबा होगा। क्वेश्चन बनाने के लिए आप ग्रुप से जुड़िए और वहाँ पे आपको पीडीएफ दे दिया जाएगा, वहाँ से आप क्वेश्चन का तैयारी कीजिए। यहाँ पे क्वेश्चन बनवाना संभव नहीं है, लेकिन जो क्वेश्चन आता है कैलेंडर से वो हर एक टाइप के क्वेश्चन के यहाँ पे कंसेप्ट बता दे रहे हैं हम। तो हम अब, अब क्या कह रहा है, अब कह रहा है कि 26 आठ 2024 को सोमवार है। अब सेम डेट नहीं दे रहा है, अब डेट को बदल देते हैं। सेम डेट था तब ना हम साल में अगर सामान्य बस था तो एक दिन जोड़ते थे, लीप बस था दो दिन जोड़ते थे। अब सेम डेट नहीं दे रहा है, अब कह रहा है ना तेरह, कुछ भी दे देते हैं, तेरह जून कर दे रहे हैं, तेरह जून यानी छठवां महीना कर दे रहे हैं। 2024 को कौन से दिन होगा, यहाँ पे दूसरा कंसेप्ट यूज होगा, ध्यान से समझिए। तेरह जून 2024 को कौन सा दिन होगा। अब आते हैं हम यहाँ पे, यहाँ पे आने के बाद हम बोले कि 26 अगस्त को 2024 है तो 13 जून को क्या होगा, जून को क्या होगा। अब तो बड़ा गड़बड़ हो गया भाई। अब तो अभी आपको बता रहे थे कि सेम सेम डेट था, महीना भी सेम था, तो हम केवल साल वाले का एक्स्ट्रा दिन जो था उसको जोड़ देते थे, लेकिन महीना यहाँ पे अलग हो गया तो कोई दिक्कत नहीं है। ये है अगस्त, कोई दिक्कत नहीं है। अगस्त महीना इकतीस दिन का होता है, छब्बीस दिन बीत गया, कितना दिन एक्स्ट्रा, पाँच। अगस्त के बाद आ जाओ सितंबर, सितंबर में हम बोले थे एक्स्ट्रा दिन को गो दो गो, साइड में आप देख भी सकते हो सितंबर में एक्स्ट्रा दिन दो गो है ना, दो गो सितंबर, अक्टूबर में तीन गो, नवंबर में दो गो, दिसंबर में तीन गो, प्लस जनवरी में तीन प्लस पच्चीस। अब 2025 में आओगे तो फरवरी लीप ईयर तो है नहीं, तो लीप ईयर नहीं है तो दो गो सात चौका अट्ठाईस, जीरो हो जाएगा एक्स्ट्रा दिन फरवरी। मार्च में तीन, अप्रैल में दो, फिर मई में तीन, जून, जिस महीने का निकाला जाता है उस महीने का एक्स्ट्रा दिन नहीं, ये दिन लिखना है, तेरह दिन, तो तेरह सबको जोड़ देना है। तो जोड़ो, पाँच दो सात, सात तीन दस, दस दो बारह, बारह तीन पंद्रह, पंद्रह तीन अट्ठारह, अट्ठारह तीन इक्कीस, इक्कीस और दो इक्कीस और दो तेईस, तेईस और तीन छब्बीस, छब्बीस में तेरह जब जोड़ दोगे तो छः तीन नौ, दो एक तीन, ये हो जाएगा उनतालीस, उनतालीस में सात से भाग लगा दो, सात पचे पैंतीस, कितना दिन एक्स्ट्रा होगा, चार दिन, चार दिन एक्स्ट्रा होगा। तो सोमवार में चार दिन जोड़ो, मंगलवार, बुधवार, गुरुवार, शुक्रवार, और ये हमारा हो जाएगा यहाँ पे शुक्रवार। तो इस प्रकार का सारा सवाल ऐसे ही बनेगा, ठीक है। एक और सवाल कर लेते हैं, उसके बाद हम चलेंगे और आगे। अब समझो, अब मान के चलो कि एक जनवरी 2001 को संडे है, संडे, तो एक जनवरी नहीं डेट कर देते हैं, 25 फरवरी 2005 को कौन सा दिन होगा। चलो ध्यान से समझो, 2005 को कौन सा दिन होगा। तुम सोचोगे अब तो ज़्यादा चार साल का गैप हो गया, घबराना नहीं है, ध्यान देना। एक एक दो हज़ार एक, तो 2001 लीप ईयर नहीं है, केवल एक्स्ट्रा दिन को लिखना है। तो यहीं से स्टार्ट करेंगे, इसी जो क्वेश्चन पहले दिया वहीं से लीप ईयर एक्स्ट्रा दिन स्टार्ट करेंगे। 2001 लीप ईयर नहीं है, सामान्य वर्ष है, सामान्य वर्ष में एक्स्ट्रा दिन कितना हो गया, एक प्लस। अब आ जाओ 2005 तक चलो, पाँच को नहीं लेना है, चार तक लेना है। 2001 के बाद 2002, वो भी लीप वर्ष नहीं है, एक दिन एक्स्ट्रा। 2002 के बाद 2003, ये भी लीप वर्ष नहीं है, एक दिन एक्स्ट्रा। 2004 लीप वर्ष है, यानी दो दिन एक्स्ट्रा, प्लस में दो, 2004 तक कंप्लीट। 2005 में कह रहा है 25 तारीख को फरवरी में, तो जनवरी में एक्स्ट्रा दिन कितना होता है, तीन गो, एक्स्ट्रा दिन तीन गो, और फरवरी में ये दिन कितना है, 25 तक, तो 25 को भी आपको जोड़ना पड़ेगा। सात से भाग देंगे, तो पहले जोड़ लो ना, पहले जोड़ लेते हैं, पाँच पच्चीस से तीन अट्ठाईस, अट्ठाईस दो तीस, इकतीस बत्तीस तैंतीस, तैंतीस में भाग दे देंगे सात से, सात चौक अट्ठाईस, पाँच दिन एक्स्ट्रा आया, तो संडे में पाँच दिन जोड़ लो, Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday, यानी ये हो जाएगा शुक्रवार। तो हमारे ख्याल से ये साल वाले में भी अब दिक्कत नहीं होना चाहिए। अब एक काम कीजिए, ये दो सवाल हैं, एक सवाल यहाँ पे है और एक सवाल यहाँ पे है, इसका सॉल्यूशन यही है, उतार के तब आगे बढ़ते हैं, मैजिकल Tricks पे आते हैं। उतार लीजिए इसको, चलो मिटाते हैं।
साइड में ये जो दिख रहा है ना, इसको आपको याद करके ले आन, याद कर लेना है, तभी सवाल बनेगा। अब आ जाओ, अब आ जाओ, अब आते हैं हम डायरेक्ट ऐसे डेट का दिन निकाले जो जिसमें हमको कुछ नहीं पता है, कुछ नहीं पता है, कुछ नहीं। तो उसके लिए जैसे अब देखो, हम कहें कि दो हज़ार, अ, दो हज़ार चौबीस है ना, दो हज़ार पच्चीस, दो हज़ार छब्बीस, दो हज़ार सत्ताईस, कौन सा लीप ईयर है? आप कहोगे सर इसमें चार से भाग लगा लीप ईयर है, ये सब नहीं है, एकदम सही है ये। लेकिन अगर हम बोलें कि दे दें आपको कितना, तेरह सौ, बोले कि तेरह सौ बताओ लीप ईयर है कि नहीं, तुम कहोगे सर लीप ईयर है, चार से भाग लग जाएगा, लेकिन ये गलत हो जाएगा। जब भी शताब्दी का सवाल आपसे पूछा जाए, तेरह सौ क्या है, एक शताब्दी है जिसमें सौ से गुणा हो, जो सौ का मल्टीपल हो वो शताब्दी होता है। और शताब्दी, अ, लीप वर्ष होता है कि नहीं, उसको चेक करने के लिए चार से नहीं बल्कि चार सौ से भाग देते हैं। चार सौ से भाग नहीं लगेगा तो तेरह सौ लीप ईयर नहीं है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। हम्म, चलो आगे बढ़ते हैं। तो अब हम पढ़ने वाले हैं क्या कि मान लो कि हम महात्मा बुद्ध, महात्मा गांधी का जन्म हुआ क्या, तो दो अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर को। तो उस डेट को कौन सा दिन था, संविधान हमको पता है छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को। उस डेट को कौन सा दिन था, तो हमको डेट तो पता नहीं है, डेट पता है लेकिन दिन नहीं पता है। तो उस दिन को निकालने के लिए ध्यान समझिए, यहाँ पे आपको लिस्ट दिख रहा है साइड में, कौन सा लिस्ट है, महीने का कोड दिख रहा है, ठीक है ना, और क्या दिख रहा है, महीने कोड के बाद यहाँ पे शताब्दी का कोड है। ये दोनों कोड याद रखना एकदम जरूरी है, आप इसको कॉपी पे नोट कर लीजिए, लिख लीजिए। इसके सहायता बिना आप एक भी सवाल नहीं करेंगे, इसके बाद नहीं बन पाएगा। तो महीने का कोड और शताब्दी का कोड, जैसे मोबाइल नंबर याद करते हैं टेन डिजिट का, वैसे आप कोड याद कर लीजिए ट्वेल्व डिजिट का, बारह गो महीने का कोड याद कर लीजिए, ठीक है। और क्या कीजिएगा, तो और हमारा शताब्दी का कोड याद कर लीजिए। तो शताब्दी का कोड याद करना तो आसान है, पंद्रह सौ से लेके और पंद्रह सौ निन्यानवे तक इसका कोड होता है जीरो।
और इसके बाद जीरो के बाद आप देख रहे होंगे लिस्ट में, जीरो के बाद क्या किया गया था, जीरो के बाद छः चार दो, छः चार दो, फिर जीरो, फिर छः चार दो, ऐसे करके लिस्ट हमारा बनाया होगा। ठीक है, तो ये आपको कोड याद रखना है, छः चार दो फिर जीरो फिर छः चार दो, ये कोड आप लोगों को याद रखना है। चलो इस पे एक सवाल करते हैं, सवाल ध्यान से समझिएगा क्या है सवाल। सवाल निकालने से पहले एक फॉर्मूला लिख लो, सूत्र। सूत्र क्या है, पहले होता है तारीख, तारीख लिखो प्लस तारीख के बाद आपको क्या लिखना है, तारीख के बाद लिखना है महीने का कोड, महीने का कोड, बोले महीने का कोड याद करना है, महीने का कोड। उसके बाद लिखना है अंतिम वर्ष का अंतिम दो अंक, अंतिम दो अंक, दो अंक और तारीख, महीने का कोड, महीने का कोड आपको याद पढ़ना करेगा, वर्ष का अंतिम कोड, शताब्दी का कोड, शताब्दी का कोड भी याद करना पड़ेगा, यहाँ पे लिख देते हैं। उसके बाद लीप ईयर की संख्या, लीप ईयर की संख्या। आप कहोगे सर इतना लंबा फॉर्मूला, और तब भाग लगाना है सात से। आप कहोगे सर इतना लंबा फॉर्मूला कैसे याद हो, याद हो जाएगा। सवाल एक कर लेते हैं, क्या करेंगे, पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को कौन सा दिन, चलो निकालते हैं। पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को कौन सा दिन था, ध्यान से समझिए कैसे निकलेगा। तारीख, कितना तारीख, पंद्रह, जो है उसी को लिख लो। महीने का कोड, कौन सा महीना है, अगस्त। अगस्त का कोड क्या है, तो बाबू दो है। कोड लिखवा बताए थे यहाँ पे लिस्ट में। अब आ जाओ, वर्ष का अंतिम दो अंक क्या है भाई, तो सैंतालीस है। अरे तीन गो चीज तो इसी में से लिखना है, फॉर्मूला क्या याद कर रहा है, तीन गो चीज तो इसी में से लिखना है। पहले डेट, महीने का कोड, उसके बाद उसके बाद ये है हमारा साल का अंतिम दो अंक। उसके बाद क्या कह रहा है, उस उसके बाद कह रहा है शताब्दी का कोड। शताब्दी का कोड उन्नीस सौ सैंतालीस है, तो हमको पता है पंद्रह सौ से लेके पंद्रह सौ निन्यानवे तक क्या था, तो जीरो था। तो सोलह सौ से लेके सोलह सौ निन्यानवे तक क्या होगा, छः होगा। सत्रह सौ निन्यानवे तक चार होगा, अठारह सौ निन्यानवे तक दो होगा, और उन्नीस सौ निन्यानवे तक ये होगा हमारा जीरो।
यानी उन्नीस सौ से लेके और उन्नीस सौ निन्यानवे तक का कोड बाबू क्या है, जीरो है। ठीक है, तो जब ये कोड जीरो है तो यहाँ पे महीने का कोड हमारा निकल के आ गया, सॉरी शताब्दी का कोड निकल गया जीरो, तो जीरो, समझना है ना। तारीख पंद्रह, महीने का कोड अगस्त का दो, अंतिम दो अंक साल का सैतालीस, कोड निकल गया हमारा शताब्दी का। अब लीप ईयर की संख्या कितना लीप ईयर है, लीप ईयर कितना है बाबू, उन्नीस सौ सैतालीस, सैतालीस साल है ना, सैतालीस साल हुआ ना, इस इस शताब्दी में सैतालीस साल हुआ। लीप ईयर निकालना है, चार से भाग दे दो, ग्यारह चौका चौवालीस, ग्यारह तीन शेष आएगा, शेष को नहीं लिखते हैं, कोड हमारा निकल गया ग्यारह, सात से भाग लगाओ, सात से भाग लगाओ, पहले जोड़ो, जीरो तो जोड़ोगे तो जीरो का तो कुछ है ही नहीं, इसमें जोड़ोगे सैंतालीस, सात एक आठ, चार एक पाँच, अंठावन, अंठावन और दो साठ, साठ ये पंद्रह, ये हो जाएगा हमारा पचहत्तर, तो यहाँ पे लिख देंगे पचहत्तर और बटे में हो जाएगा सात, सात से भाग लगा जाएंगे दस सत्तर सत्तर, पाँच एक्स्ट्रा आया और पाँच जो कोड होता है, अब देखो संडे का कोड जीरो, मंडे का एक, ट्यूसडे का दो, वेडनेसडे का तीन, थर्सडे का चार, फ्राइडे का पाँच। फ्राइडे मतलब शुक्रवार, यानी उस दिन कौन सा दिन था जी, शुक्रवार। अब देखो मजा आया, शुक्रवार निकल गया। तुम कहोगे वाह सर ये तो बहुत बढ़िया फॉर्मूला है, है बढ़िया है कोड, लेकिन याद रहेगा तब, नहीं तो है ही गड़बड़ा देगा। चलो इसको नोट कर लो। एक और सवाल, एक और सवाल बना के आगे बढ़ते हैं। चलो ध्यान से समझो, हम आपसे ये पूछें दो अक्टूबर, दो अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर को कौन सा दिन था? कहोगे वाह सर क्या सवाल है ये। तो सबसे पहले क्या करोगे बाबू, एकदम फॉर्मूला ध्यान से, तारीख, अरे भाई जैसे है वैसे उतार लो, दो अक्टूबर, अक्टूबर महीने का कोड आपको याद करना पड़ेगा नंबर के जैसा। अक्टूबर महीने का कोड क्या होगा बाबू, जीरो, तो यहाँ पे डाल लेंगे जीरो प्लस अठारह सौ उनहत्तर में लास्ट वाला उनहत्तर प्लस शताब्दी का कोड, कौन सा शताब्दी, अठारह सौ उनहत्तर, तो ये कब आएगा, अठारह सौ से लेके अठारह सौ निन्यानवे के बीच में आएगा। इसका कोड क्या है, दो, तो दो को जोड़ लो प्लस अब आ गया लीप ईयर। लीप ईयर कैसे निकालें, एकदम कंफ्यूजन नहीं होता है, चार साल पर आता है लीप ईयर। यहाँ पे कितना उनहत्तर साल है, तो उनहत्तर में चार से भाग लगा दो, चार एकम चार, दो चार सात आठ, सत्रह आएगा, सत्रह चौका अड़सठ, सत्रह को जोड़ लो, शेष नहीं लिखना है सत्रह, और नीचे किससे भाग लगाना है सात से, जोड़ो, जोड़ोगे तो क्या आएगा उनहत्तर गो और दो गो इकहत्तर, इकहत्तर गो दो गो तिहत्तर, तिहत्तर और सात अस्सी और दस नब्बे, नब्बे बटा सात, सात से भाग लगाओ, सात से भाग सात एकम सात, सात दूना चौ छः आएगा, क्या आएगा भाई? छः आएगा। छः किस दिन का कोड है? सैटरडे का, यानी उस दिन कौन सा दिन था? शनिवार। तो महात्मा गांधी का जन्म किस दिन को हुआ था? शनिवार को हुआ था। देखिए हम निकाल लिए, कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए, दिक्कत हो कमेंट कीजिए, आपको बताया जाएगा। तो ये था हम किसी भी डेट के दिन को निकालना। नोट कीजिए इसको, लास्ट बढ़ते हैं आगे। ध्यान समझो, अगर आप अभी चल रहा है 2024, हम पूछे आपके घर में जो कैलेंडर है उसको एकदम फेंकना नहीं है, ये फिर किसी न किसी साल यूज हो जाएगा। सेम वही कैलेंडर जिस महीने में फरवरी में अगर एक तारीख को सोमवार है तो उसी साल एक तारीख को सोमवार ही होगा। तो वो कैलेंडर कब यूज होगा, किस दिन को या सॉरी किस साल को हम लोग उसी कैलेंडर का यूज कर सकते हैं, यानी सेम सेम कैलेंडर किस साल को होगा। अगर मान के चलिए 2024 का कैलेंडर हम हमारे पास है, हमको ये चेक करना है कि फिर 2024 का कैलेंडर किस साल सेम होने वाला है। ध्यान से समझिए, अगर किसी भी साल का हमको निकालना है, जैसे 2024 का निकालना है, चार से भाग दीजिए, भाग दीजिएगा पूरा पूरा कट जाएगा, पूरा पूरा क्या होगा, कट जाएगा। तो अगर ये पूरा पूरा कट गया, यानी इसका मतलब ये leap year है, क्या ये leap year है? तो अगर ये leap year है तो उसमें 28 जोड़ लीजिए, यानी 24 में 28 जोड़िएगा, आठ चार बारह, दो दो चार एक पाँच, दो हजार बावन में ये कैलेंडर सेम आने वाला है एकदम। इसलिए कैलेंडर को फेंकना नहीं है, उसका यूज होगा दो हजार बावन में, आपके लड़के यूज करेंगे। अगर 2025 का कैलेंडर हमको देखना है कि किस साल यूज होगा, चार से भाग लगाइएगा, एक दिन एक्स्ट्रा आएगा। तो अगर एक दिन एक्स्ट्रा आया, कितना दिन, एक दिन एक्स्ट्रा आया, तो आपको उस साल में छः जोड़ देना है, यानी 25 में छः जोड़ दीजिएगा तो 31, यानी 2031 में फिर हमारा 2025 वाला कैलेंडर सेम होने वाला है। समझ में आ रही है चीज? 2025 का कैलेंडर 2031 में सेम होने वाला है। कैसे पता चला? चार से भाग दिए, शेषफल आया एक, तो जब शेषफल एक आएगा तो हम साल में छः छः जोड़ देंगे, और शेषफल जीरो आ गया तो साल में 28 जोड़ देंगे। शेषफल हो सकता है दो आ जाए या तीन आ जाए, तो अगर शेषफल दो या तीन आ जाए तो साल में हम क्या जोड़ देंगे बाबू, तो साल में हम जोड़ देंगे ग्यारह। क्या जोड़ देंगे? ग्यारह। जैसे इस पे सवाल बनाओ, 2025 था ना, 2026 का बनाओ, चार से भाग दोगे कितना शेष आया? दो। तो दो आ जाए या तीन आ जाए, ग्यारह जोड़ देना है। 2026 में ग्यारह जोड़ दो, 2000 क्या हो जाएगा? सैंतीस हो जाएगा। यानी 2026 का कैलेंडर 2037 में सेम होने वाला है। तो ये था इस कैलेंडर का लास्ट टॉपिक। इसका लिस्ट भी हम दे दे रहे हैं यहाँ पे, आप सामने देख सकते हैं और उसको बढ़िया से याद कर सकते हैं। ठीक है, बेस्ट ऑफ लक। अगले दिन हम आएंगे नेक्स्ट चैप्टर को लेकर। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद।